स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, भारत में कितने बाघ अभ्यारण्य हैं? ए पचास, बी इक्यावन, सी बावन, डी तिरपन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी तिरपन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारत में अभी तिरपन बाघ अभ्यारण्य है। हालांकि जल्द ही वीरांगना दुर्गावती और धौलपुर करौली Tiger Reserve को क्रमशः चौवनवें और पचपनवें Tiger Reserve के रूप में घोषित किया जाएगा, जिसके बाद भारत में कुल Tiger Reserve की संख्या पचपन हो जाएगी। Tiger Reserve एक कानूनी रूप से घोषित संरक्षित क्षेत्र है जो अपने प्राकृतिक वातावरण में धारीदार बड़ी बिल्लियों के संरक्षण के लिए समर्पित है। एक बाघ अभ्यारण्य एक राष्ट्रीय उद्यान या वन्यजीव अभ्यारण्य भी हो सकता है। उदाहरण के लिए सरिस्का Tiger Reserve भी एक राष्ट्रीय उद्यान है। ऐसा इसलिए है क्योंकि यह स्थान मूल रूप से एक राष्ट्रीय उद्यान के रूप में बनाया गया था और बाद में बाघ संरक्षण के लिए समर्पित कर दिया गया था। बता दें कि राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की सलाह पर वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की धारा अड़तीस पाँच के प्रावधानों के अनुसार राज्य सरकारों द्वारा बाघ अभ्यारण्यों को अधिसूचित किया जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। प्रश्न है, भारत में Project Cheetah आधिकारिक तौर पर कब शुरू हुआ? ए 2020, बी 2021, सी 2022, डी 2023। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी 2022। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में आशा नामक चीता ने तीन शावकों को जन्म दिया है। भारत में Project Cheetah औपचारिक रूप से 17 सितंबर 2022 को चीतों की आबादी को बहाल करने के लिए शुरू हुआ, जिन्हें उन्नीस सौ बावन में देश में विलुप्त घोषित कर दिया गया था। इस परियोजना में दक्षिण अफ्रीका और नामीबिया से मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान में चीतों का स्थानांतरण शामिल है। इस प्रोजेक्ट को एनटीसीए द्वारा मध्य प्रदेश वन विभाग, भारतीय वन्यजीव संस्थान यानी डब्ल्यू आई आई के साथ नामीबिया और दक्षिण अफ्रीका के चीता विशेषज्ञों के सहयोग से कार्यान्वित किया गया है। अगला प्रश्न है, बिहार जाति सर्वेक्षण 2023 से पता चला कि अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी और अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी ईबीसी मिलकर कितने प्रतिशत बनाते हैं? ए पचपन प्रतिशत, बी तिरसठ प्रतिशत, सी सत्तर प्रतिशत या डी बत्तीस प्रतिशत। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी तिरसठ प्रतिशत। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। बिहार जाति सर्वेक्षण 2023 से पता चला कि अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी और अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी ईबीसी मिलकर राज्य की कुल आबादी का तिरसठ प्रतिशत है। जारी आंकड़ों के अनुसार राज्य की कुल जनसंख्या तेरह दशमलव शून्य सात करोड़ से कुछ अधिक थी, जिसमें से ईबीसी छत्तीस प्रतिशत सबसे बड़ा सामाजिक वर्ग था, जिसके बाद ओबीसी सत्ताईस दशमलव तेरह प्रतिशत थे। भारत में जनगणना की शुरुआत वर्ष अठारह सौ इक्यासी की औपनिवेशिक काल के समय हुई थी।
बता दें कि अंतिम जाति जनगणना वर्ष 1931 में आयोजित की गई थी और इससे संबंधित डेटा तत्कालीन ब्रिटिश सरकार द्वारा सार्वजनिक रूप से उपलब्ध कराया गया था। यह जाति जनगणना मंडल आयोग की रिपोर्ट और उसके बाद सरकार द्वारा अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण नीतियों के कार्यान्वयन का आधार बनी। वर्ष 2011 की जनगणना आज़ादी के बाद पहली ऐसी जनगणना है जिसमें जाति आधारित डेटा एकत्र किए गए। हालांकि राजनीतिक पक्षपात और अवसरवादिता के भय से जाति से संबंधित आंकड़े सार्वजनिक नहीं किए गए। अगला प्रश्न है, IUCN की रेड लिस्ट में अफ्रीकी चीता की स्थिति है। ए अति संकटग्रस्त, बी सुभेद्य, सी विलुप्त या डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी सुभेद। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। IUCN की रेड लिस्ट में अफ्रीकी चीता की स्थिति सुभेद यानी वल्नरेबल है। IUCN Red List जानवरों, कवक और पौधों की प्रजातियों के बीच विलुप्त होने के जोखिम का आकलन करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण वैश्विक संसाधन है। यह लिस्ट श्रेणियां मूल्यांकन की गई प्रजातियों के विलुप्त होने के जोखिम को परिभाषित करती हैं। इसकी एन ई यानी मूल्यांकित नहीं से ई एक्स विलुप्त तक नौ श्रेणियां हैं। अति संकटग्रस्त सी आर, संकटग्रस्त ई एन और सुभेद वी यू प्रजातियों को विलुप्त होने का खतरा माना जाता है। अगला प्रश्न है, आयुष्मान भारत कार्यक्रम किस वर्ष शुरू किया गया था? ए वर्ष 2015, बी वर्ष 2016, सी वर्ष 2017 या डी वर्ष 2018। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी वर्ष 2018। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। आयुष्मान भारत कार्यक्रम फरवरी 2018 में शुरू किया गया था। यह पूरी तरह से सरकार द्वारा वित्त पोषित विश्व की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना है। यह माध्यमिक देखभाल और तृतीयक देखभाल के लिए प्रति परिवार पाँच लाख रुपए की बीमा राशि प्रदान करती है। हेल्थ बेनिफिट्स पैकेज कवर्स में सर्जरी, चिकित्सा और दैनिक उपचार, दवाओं तथा निदान की लागत शामिल है। यह एक पात्रता आधारित योजना है जो नवीनतम सामाजिक आर्थिक जाति जनगणना यानी S E C C data द्वारा पहचाने गए लाभार्थियों को लक्षित करती है। इस योजना का वित्त पोषण संयुक्त रूप से किया जाता है। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मामले में केंद्र एवं विधायिका के बीच साठ रेशियो चालीस पूर्वोत्तर राज्यों तथा जम्मू कश्मीर, हिमाचल व उत्तराखंड के लिए नब्बे रेशियो दस और विधायिका के बिना केंद्र शासित प्रदेशों हेतु सौ प्रतिशत केंद्रीय वित्त पोषण का प्रावधान है। अगला प्रश्न है, राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा Chiranjeevi Yojana की शुरुआत की गई थी। ए वर्ष 2019 में, बी वर्ष 2020 में, सी वर्ष 2021 में, डी वर्ष 2022 में। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी वर्ष 2021 में। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को।
Chiranjeevi Yojana की शुरुआत मई 2021 में की गई थी। इसके माध्यम से सभी राजस्थानी परिवारों को सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज प्रदान किया गया है। इसका कवरेज हाल ही में 10 लाख रुपए से बढ़ाकर 25 लाख रुपए कर दिया गया है, जिसमें दुर्घटना कवरेज के लिए अतिरिक्त 10 लाख रुपए भी शामिल है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे कौन सा है? A Ganga expressway, B Mumbai Nagpur expressway, C Ahmedabad Vadodara expressway या डी द्वारका एक्सप्रेसवे। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी Mumbai-Nagpur Expressway. चले देखते हैं इसके विश्लेषण को। मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे, जिसे यशवंत राव चौहान एक्सप्रेसवे के नाम से भी जाना जाता है, महाराष्ट्र राज्य सड़क विकास निगम यानी एमएसआरडीसी द्वारा निर्मित भारत का पहला छह लेन एक्सप्रेसवे है। एक्सप्रेसवे मुंबई को पुणे से जोड़ता है, जो कुल पंचानवे किलोमीटर की दूरी में फैला हुआ है। अगला प्रश्न है, प्रथम Vande Bharat Train का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? A rail wheel factory Bangalore, B modern coach factory Raebareli, C integral coach factory ICF Chennai या D rail coach factory Kapurthala. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प C integral coach factory ICF Chennai. चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। वंदे भारत एक स्वदेशी रूप से डिजाइन और निर्मित सेमी हाई स्पीड स्वचालित ट्रेन है। पहली वंदे भारत का निर्माण इंटीग्रल कोच फैक्ट्री द्वारा मेक इन इंडिया कार्यक्रम के हिस्से के रूप में लगभग 100 करोड़ रुपए की लागत से किया गया था। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री विश्व की सबसे बड़ी रेल कोच निर्माता कंपनी है। इसकी स्थापना वर्ष 1955 में हुई थी और यह चेन्नई के पेरम्बूर में स्थित है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक सौर संयंत्र किस क्षेत्र में मौजूद है? ए पूर्वांचल क्षेत्र में, बी बुंदेलखंड क्षेत्र में, सी ए और बी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी बुंदेलखंड क्षेत्र में। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। बुंदेलखंड उत्तर प्रदेश के सात जिलों चित्रकूट, बांदा, झांसी, जालौन, हमीरपुर, महोबा और ललितपुर तथा मध्य प्रदेश के छह जिलों छतरपुर, टीकमगढ़, दमोह, सागर, दतिया और पन्ना में लगभग उनहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर भूमि में फैला हुआ है। राज्य में उत्पादित कुल सौर ऊर्जा का लगभग 60% हिस्सा बुंदेलखंड क्षेत्र में सबसे अधिक सौर संयंत्रों की संख्या में देखा गया है। बता दें कि भारत की ऊर्जा आवश्यकता काफी हद तक ऊर्जा के गैर नवीकरणीय स्रोत से पूरी होती है। तो चलिए देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। Uttar Pradesh global investor summit यानी जीआईएस 2023 निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में आयोजित किया गया था? A Lucknow, B Varanasi, C Kanpur, D Mirzapur. इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया।